मुर्गी पालन का बिज़नेस। दोस्तों, आप इस बिज़नेस को जिस प्लेस पर शुरू करना चाहते हैं उस प्लेस पर जो लोग भी बिज़नेस करते हैं उनका अनुभव लें, क्योंकि मुर्गी पालन का बिज़नेस एक ऐसा बिज़नेस है जो कि अलग-अलग एरिया के हिसाब से अलग-अलग कैटेगरी का किया जाता है, क्योंकि वह मुर्गी जो है उस वातावरण के लिए अनुकूल होते हैं। साथ ही इसमें मुख्य दो कैटेगरी का जो है मुर्गी पालन किया जाता है, जिसमें कि एक ब्रॉयलर और दूसरा जो होता है देसी मुर्गी पालन। ब्रॉयलर के तुलना में देसी मुर्गी पालन में रख रखाव कम लेकिन खर्चे ज़्यादा होते हैं, जबकि ब्रॉयलर मुर्गी पालन में रख रखाव की अधिक आवश्यकता होती है और यह बहुत जल्दी बढ़ जाते हैं। तो देसी मुर्गी पालन के लिए प्रति मुर्गी ढाई वर्ग फुट की आवश्यकता होती है। एक चूजा की जो कीमत है पंद्रह से बीस रुपये में अवेलेबल हो जाता है। चूजा का जो खाना है बीस से तीस ग्राम और इसे बढ़ने में चार से पाँच माह का समय लग जाता है। और मुर्गी का जो खाना है तीस से पचास ग्राम की आवश्यकता होती है, लेकिन ब्रॉयलर की तुलना में तीन गुना रेट में यह सेलिंग होता है। इस प्रकार से देसी मुर्गी पालन का बिज़नेस आपके लिए फायदेमंद बिज़नेस हो सकता है। डेयरी का बिज़नेस, डेयरी बिज़नेस के लिए गवर्नमेंट सहायता देती है। पशुपालन योजना के तहत आप ऑनलाइन इसके लिए ट्रेनिंग भी ले सकते हैं। आप पशुपालन योजना के लिए लोन ले सकते हैं। अलग-अलग स्टेट में इसकी अलग-अलग योजना भी चलती रहती है। कम से कम दस लीटर दूध देने वाली गाय से आप डेयरी का बिज़नेस स्टार्ट कर सकते हैं और कम से कम पाँच गायों से ही आप स्टार्ट कर सकते हैं। जब आपको बिज़नेस की अच्छी समझ हो जाए और आप इस बिज़नेस को बढ़ाना चाहें तो गायों की संख्या में बढ़ोतरी कर सकते हैं। डेयरी बिज़नेस के लिए अपने बिज़नेस का पंजीकरण के अलावा ट्रेड लाइसेंस और वैट रजिस्ट्रेशन की आवश्यकता होती है। साथ ही पशुपालन योजना के तहत शेड निर्माण के लिए गवर्नमेंट पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये का अनुदान भी देती है। अगर इस बिज़नेस में इन्वेस्टमेंट की बात करें तो एक से सवा लाख रुपए में आप अपने ही घर से इस बिज़नेस को स्टार्ट कर सकते हैं। और प्रॉफिट की बात करें तो पचास रुपये दूध की लीटर से भी अगर बात करते हैं तो पचास लीटर में पच्चीस सौ रुपये आप पर डे जो है इनकम ले सकते हैं। फल और सब्जी का बिज़नेस। दोस्तों, फल और सब्जी का जो बिज़नेस है एक ऐसा बिज़नेस है सदाबहार बिज़नेस, बारह महीना चलने वाला, हर घर का डिमांडेबल बिज़नेस है और एक प्रॉफिटेबल बिज़नेस है। बशर्ते इस बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए आपको एक डिलीवरी वैन की आवश्यकता हो सकती है। हालांकि आप स्टार्टिंग में अपने बाइक से भी कर सकते हैं। फल और सब्जी का बिज़नेस प्रॉफिटेबल बिज़नेस है, लेकिन जब आप बिज़नेस को स्टार्ट कर रहे हैं तो स्टार्टिंग से ही अधिक प्रॉफिट के बारे में न सोचें, बल्कि आप अपने फल और सब्जी की कंडीशन को बेहतर रखें और अपने कॉम्पिटिटरों से कम प्राइस पर ही आप सेलिंग करके कस्टमर को बांधें। और इस प्रकार से अगर आप बिज़नेस करते हैं तो बिल्कुल आप प्रॉफिटेबल बिज़नेस करेंगे। अंडा रोल और पानी पूरी का बिज़नेस।
आज के फैशन के दौर में हर किसी को टेस्टी नाश्ता या फिर बाहर चौपाटी में खाना बहुत पसंद है, विशेषकर शाम के समय में आप ये सब आजकल गांव में भी देख सकते हैं। आज के समय में यदि आप अंडा रोल या पानी पूरी का बिज़नेस करना चाहते हैं तो ये बिल्कुल सोचने की ज़रूरत नहीं है कि इस बिज़नेस में आपको कोई रिस्क है। ये risk free business है, तुरंत मुनाफा वाला बिज़नेस है और एक प्रॉफिटेबल बिज़नेस है। साथ ही इस बिज़नेस को आप बहुत कम लागत के साथ शुरू कर सकते हैं। जो लोग भी अंडा रोल या पानीपुरी का बिज़नेस करते हैं, प्रॉफिटेबल बिज़नेस करते हैं। टेंट हाउस का बिज़नेस, टेंट हाउस का बिज़नेस भी गांव के लिए या शहर या कस्बों के लिए हर जगह जो है एक profitable business, risk free business, one time investment business है। आपको इस बिज़नेस में केवल एक बार इन्वेस्टमेंट करना है, उसके बाद आपको आठ से दस साल तक इन्वेस्टमेंट क्या होता है। तो जितने भी फंक्शन हैं या शादी वगैरह हैं वो सभी एक ही समय में होते हैं। इस वजह से आप अगर naya business भी स्टार्ट करते हैं तो भी आपकी बुकिंग हमेशा बनी रहेगी और इस बिज़नेस को आप मात्र एक लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट से भी शुरू कर सकते हैं। टेंट हाउस के बिज़नेस की विस्तार से जानकारी के लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो अपलोड कर दिया है, आप हमारे वीडियो को अवश्य विजिट करें।